आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में कहा गया है कि जब Pascal ने ओरिजिनल barometer बनाया था तो उसमें वह mercury की जगह पे वाटर यूज किया था। अभी हम जानते हैं कि वाटर की डेंसिटी mercury से कम होती है, तो अगर ये वाटर barometer बनाया जाए तो उसमें वाटर लेवल का हाइट है वो वो mercury mercury लेवल से ज़्यादा होगा या कम होगा या उसके बराबर होगा, mercury barometer में जितना उसके कॉलम की हाइट हुई। तो पूछ रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो पहले हम देखेंगे कि barometer काम कैसे करता है। ये हो गया लिक्विड, ये यहाँ पे एक ट्यूब होता है, ट्यूब। तो यहाँ पे यहाँ तक सपोज करते हैं कि यहाँ पे प्रेशर पी नॉट है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के द्वारा पी नॉट. तो चूँकि यहाँ पे वैक्यूम है तो यहाँ पे लिक्विड ऊपर जाता है, तो इस लिक्विड कॉलम के द्वारा यहाँ पे जो प्रेशर बनता है, चूँकि इस लेवल पे वाटर सरफेस के लेवल पे हर जगह प्रेशर सेम होता है, तो यहाँ पे प्रेशर पी नॉट होगा। तो यहाँ पे जो प्रेशर होगा वो होगा इस लिक्विड कॉलम की वजह से। तो हम जानते हैं कि पी नॉट हो जाएगा यहाँ पे P naught equal to rho G H, यहाँ पे हाइट हो जाएगा लिक्विड कॉलम का। तो mercury के केस में क्या होता है, ये हो जाएगा P naught equal to M लिख ले, लिख लेते हैं mercury के लिए जी, और ये हो जाएगा हाइट एच। हम जानते हैं कि mercury के केस में यहाँ पे mercury के केस में जो हाइट आ रहा है उसको लिख ले रहे हैं एच एम। तो mercury के केस में हाइट एच एम जो आ रहा है वो है seventy six centimetre of H G, यानी mercury का 76 सेंटीमीटर लेंथ होता है इस कॉलम का। तो अगर हम वाटर इस की जगह पे यूज करें तो प्रेशर कितना हो जाएगा, P naught is equal to density of water into G into height of water. चूँकि ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर दोनों केस में सेम है तो हम इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर सकते हैं। तो यहाँ जब इन दोनों इक्वेशन को हम इक्वेट करेंगे तो ये आ जाएगा हाइट ऑफ वाटर हो जाएगा, height of water is equal to density of mercury divided by density of water into height of mercury. तो यहाँ पे हम जानते हैं कि mercury का डेंसिटी यहाँ पे दिया गया है कि mercury का डेंसिटी वाटर के डेंसिटी से ज़्यादा होगा, यानी density rho M divided by rho W, rho M divided by rho W is greater than one, ये ज़्यादा है तो तो यहाँ से हम देखेंगे कि एच डब्ल्यू हो जाएगा greater than greater than one into हाइट ऑफ mercury, यानी कि यहाँ से हम देख रहे हैं कि जो वाटर लेवल, वाटर कॉलम का हाइट होगा वो mercury कॉलम के हाइट से ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे पार्ट ए सही होगा, higher, higher height than mercury column. अब पूछ रहा है ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वाटर का डेंसिटी mercury के डेंसिटी से कम होता है, तो सेम प्रेशर प्रोड्यूस करने के लिए चूँकि इसका डेंसिटी कम है तो इस लिक्विड कॉलम का हाइट ज़्यादा होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों को एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर प्रेशर क्रिएट करना है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।